आप सभी को नमस्ते। मेरे यूट्यूब चैनल My activity vlog में आप सभी का स्वागत है। आज मैं फिर से और एक रेसिपी के साथ आपके पास आई हूँ। यहाँ पे हरी मूंग दाल से मैं एक स्वादिष्ट रेसिपी बनाने वाली हूँ। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। यहाँ पे हरी मूंग दाल ली हूँ, छील के धो के इसे रात भर भीगने के लिए मैं छोड़ दी। भीगने के बाद मैं इसे सब पानी निकाल के मैं इसे रख दी थी एक दिन के लिए। अच्छे से अंकुरित हो गया है। मैं अभी चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं जार ली हूँ। जार में आधा कप मैं यहाँ पे धनिया पत्ता अच्छे से साफ़ करके ली हूँ। यहाँ पे हरी मिर्च ली हूँ, अपने हिसाब से लेना है। यहाँ पे एक टुकड़ा मैं अदरक ली हूँ, इसे काट ली। अभी इसमें साबुत जीरा ली हूँ मैं और यहाँ पे कड़ी पत्ता सात आठ पत्ता मैं यहाँ पे ली हूँ। इसे अभी दरदरा ग्राइंड कर लेना है। मैं कर दी यहाँ पे। अभी जो मैं भिगाई हुई थी ये मूंग दाल, इसे सब मैं यहाँ पे जार में डाल देती हूँ। नमक डाल दी, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच पानी डाल के मैं इसे दरदरा पीस लिया अच्छे से। अभी इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी सबको। यहाँ पे डाल देती हूँ सबसे पहले। इसमें डालने के बाद यहाँ पे अभी और दो चीज़ें मिला लेते हैं। यहाँ पे चावल का आटा दो चम्मच और सूजी दो चम्मच, इसे मिला लेंगे। अभी इस तरह से अच्छे से मिला लेना है और अभी हम लोग इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये हो गया है रेडी। अभी एक पैन चढ़ा दी, यहाँ पे तेल डाल दी और इस तरह से देखिए इसे यहाँ पे हाथ में तेल लेना है और इस तरह से गोल गोल लेना है और इसे चपटा कर देना है। ऐसे ही बनाना है, इसे रखने को नहीं होगा, डायरेक्ट बनाते जाना है और डालते जाना है। यहाँ पे मैं गोल कर ली, चपटा कर ली और यहाँ पे तेल में इसे डाल लेना है। इस तरह से सारे मिक्सचर को मैं इस तरह से गोल कर लूँगी और चपटा करके एक एक करके मैं पैन में डाल लूँगी। पहले यहाँ पे तेल को अच्छे से गरम कर लेना है। जब गरम हो जाए तो इसे लो फ्लेम में कर देना है। इसे सारे cutlet को लो फ्लेम में ही पकाना है, क्योंकि हाई फ्लेम में पकाएंगे ना ये सिर्फ ऊपर से ही पका हुआ दिखता है, लेकिन अंदर ये कच्चा ही रह जाता है। इसीलिए इसे हमेशा लो फ्लेम में ही पकाइएगा। यहाँ पे सारे cutlet को मैं पलट के इसे पका ली और ये हो गया है। मैं टिश्यू के ऊपर इसे निकाल दी ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो भी है वो निकल जाए। एक एक करके मैं जो भी यहाँ पे पक जा रहा है उसे मैं एक एक करके निकाल दी। ये मैं यहाँ पे और एक बार डाल देती हूँ। यहाँ पे एक एक करके मैं डाल दी। ये लो फ्लेम में ही पका रही हूँ। सारे cutlet को मैं यहाँ पे पलट रही हूँ। एक एक करके मैं सारे cutlet को पलट दी। यहाँ पे देखिए अच्छे से बन गया है। मेरे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ पे सारे cutlet रेडी है। देखिए कितने अच्छे से पका हुआ है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसे सॉस या हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। इसे गरम-गरम खाने में बहुत ही मज़ा आता है, इसलिए गरम-गरम बनाइए और खाइए। Thank you.